हेलो बच्चों, तो देखिए कल हमने उदाहरण सारे कंप्लीट कर लिए हैं। अब प्रश्नावली की बारी आती है, प्रश्नावली पाँच दशमलव एक की, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, इसमें कह रहा है कि सिद्ध कीजिए यानी prove that f x equals to five x minus three, ये जो आपको फंक्शन दिया गया है एफ एक्स, इसको x equal to zero, x equal to minus three और एक्स इक्वल टू फाइव के लिए क्या दिखाना है, सतत दिखाना है, ठीक है, तीनों के लिए दिखाना है। तो अब आपका काम यही है कि आपको तीनों के लिए करना है। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले एक्स इक्वल टू जीरो के लिए। अभी देखो, अभी हम लोग क्या करते हैं ना, मैंने काटा क्यों बताइए, ये इसलिए काटा क्योंकि देखो इसमें मैं L H L, R H L और एफ जीरो निकाल रहा था। हमें पता है कि ये लंबी मेथड है और हमें निकालने हैं तीन, तीन चीज़ों के बारे में निकालना है। तो मैंने सोचा क्यों ना हम लोग शॉर्ट में करें, एल एच एल और आर एच एल को मिला के आप जानते हो क्या बनता है, limit x tends to zero f x बनता है, और साथ में आप एफ जीरो निकाल लो, अगर ये दोनों इक्वल आ जाएँ तो सीधे ही हो जाता है कि सतत यानी कंटिन्यूटी प्रूव हो जाती है। तो इसलिए मैंने इसको काट दिया और मैंने ये दिखाया इसलिए तुम्हें ताकि आप लोग जब गलती करोगे तो आप लोगों को ऐसी गलतियाँ नहीं करनी है, क्योंकि एग्जाम में सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने से फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क पड़ता है कि आप लोग पूरे के पूरे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हो या नहीं, वो भी आसानी से। अगर आप लंबे लंबे क्वेश्चन कर रहे हो तो आपका दिमाग उतना कम काम करेगा और क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। इसलिए मेथड आपको दोनों तरह की आनी चाहिए और हो सके जितना उतना छोटी मेथड को यूज करना ताकि पेपर जल्द हो जाए और कोई परेशानी ना आए, इसलिए मैंने ये दिखाया, ठीक है। चलो अब देखो आगे, सबसे पहले हम निकालेंगे limit x tends to zero f x. तो limit x tends to zero ऐसा ही रहा, एफ एक्स की जगह फाइव एक्स माइनस थ्री रख दिया। अभी हम एक्स इक्वल टू जीरो के लिए कर रहे हैं, देखिए ऊपर लिखा है एक्स इक्वल टू जीरो के लिए, ऐसे ही माइनस थ्री और फाइव के लिए भी करेंगे। उसके बाद देखिए हमने क्या किया, फाइव एक्स माइनस थ्री था, इसमें एक्स की जगह जीरो रख दिया, five into zero minus three, तो ये माइनस थ्री आ गया। ऐसे एफ जीरो निकाला तो सीधे एक्स की जगह जीरो रख देंगे तो five into zero minus three minus three, यानी ये दोनों इक्वल आ गए। तो हमने लिख दिया कि दोनों इक्वल हैं, इसलिए एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू जीरो पर सतत है, या आप लिख सकते हो f x is continuous at x equals to zero, ठीक है, आसान था। आगे बढ़ेंगे, ऐसे ही x equal to minus three के लिए करोगे, limit x tends to minus three f x लोगे, एफ एक्स की जगह वैल्यू रखोगे, ठीक है, फाइव एक्स माइनस थ्री, फिर एक्स की जगह माइनस थ्री रख दोगे तो सॉल्व करने के बाद माइनस एटीन आ रहा है। ऐसे ही एफ माइनस थ्री निकालोगे तो five into minus three minus three ऐसे रखोगे, सॉल्व करोगे माइनस एटीन, दोनों इक्वल आ गए तो दोनों को इक्वल लिख दिया, और इससे क्या पता चला कि एफ एक्स जो है वो x equal to minus three पर सतत है, यानी f x is continuous at x equal to minus three, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्स इक्वल टू फाइव के लिए सेम काम, limit x tends to five f x, और आगे हमने एफ एक्स की वैल्यू रखी, फिर हमने एक्स की जगह five into five minus three इस तरह से रखकर ट्वेंटी टू हमारा आंसर आया।
ऐसे एफ फाइव निकाला तो सीधे फाइव रख दिया और ये भी ट्वेंटी टू आया और इस तरह से दोनों इक्वल आ गए तो हम लिख सकते हैं कि एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू फाइव पर सतत है, यानी f x is continuous at x equal to five. देखो यार जो एक्सरसाइज चल रही है ना आपकी, आप देखना मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आने चाहिए, लगभग हर क्वेश्चन आपको आना चाहिए। जो थोड़े से अलग होंगे कुछ तीन चार क्वेश्चन, उसके अलावा सब कुछ आपको आना चाहिए, क्योंकि जितने आपने अभी तक का उदाहरण पढ़े हैं उसमें सारी एक्सरसाइज बन जाती है। जब मैं सारे उदाहरण करा देता हूँ तो उसके बाद खुद बैठकर आप लोग क्या करिए, पहले एक्सरसाइज में जितने क्वेश्चन बनते हैं उनको करके देखिए, फिर अगले दिन जब मैं एक्सरसाइज आगे चलाता हूँ तो फिर चेक करिए कि क्या वो सही किए थे या नहीं किए थे। इससे क्या होगा कि एग्जाम में जो आपकी प्रिपरेशन एग्जाम के लिए हो रही है वो आपको पता चलेगी कि आपने कितना सीखा है। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको चेक करना है कि एफ एक्स इक्वल टू ये दिया है, एक्स इक्वल टू थ्री पे कंटिन्यूस यानी सतत है या नहीं है, ये चेक करना है। सेम काम देखो, कुछ भी अलग नहीं है, बस मैंने कर रखा है इसलिए है ताकि आप लोगों को दिखे कि हाँ ऐसे करना है, लेकिन ये मैं अगर कहता तो आप खुद भी कर लेते। ठीक है, तो लिखा है limit x tends to three f x और यहाँ पर एफ एक्स की वैल्यू रखी, फिर एक्स की जगह थ्री रख दिया तो सॉल्व करने के बाद एटीन माइनस वन सेवनटीन आ गया। ऐसे ही एफ थ्री निकाला तो सीधे एक्स की जगह थ्री रख दिया और सॉल्व किया तो सेवनटीन, यानी दोनों आ गए आपस में इक्वल, और इक्वल आ गए तो हम लिख सकते हैं एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू थ्री पर सतत है, नहीं भी हो सकता है कहीं पर। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ के देखते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री दिया है, निम्नलिखित फलों के लिए सांतत्यता की जांच कीजिए। चेक करना है कि कौन से फंक्शन नीचे पर कंटिन्यूस हैं या नहीं है। ठीक है, तीन चार दिए हैं तो चारों के चारों मैंने कर रखे हैं, सेम काम है, कुछ अलग नहीं है। ये है, इसको दिखाना है आपने। अब दिख बताओ इसके लिए क्या कोई आपको यहाँ पर दिया गया है कि एक्स इक्वल टू कितने पर दिखाना है, कुछ बताया है? नहीं बताया तो यानी आपको सभी वास्तविक संख्याओं के लिए यानी सारे रियल नंबर्स के लिए चेक करना पड़ेगा। तो अब कौन सी सेकेंड मेथड आएगी जिसमें हम माना एक्स इक्वल टू सी एक वास्तविक संख्या है मानते हैं और एक्स इक्वल टू सी के लिए करते हैं, यानी let x equal to c is a real number और फिर हम एक्स इक्वल टू सी के लिए करना शुरू करेंगे। तो हमने limit x tends to c f x लिया, एफ एक्स की जगह वैल्यू रख दी एक्स माइनस फाइव और एक्स की जगह फिर आपने सी रख लिया तो सी माइनस फाइव आया। ऐसे आपने एफ सी निकाला तो डायरेक्ट इस पर आपने एक्स की जगह सी रख दिया तो ये भी सी माइनस फाइव आया, दोनों इक्वल आ गए, यानी आप लिख सकते हो एफ एक्स जो है वो प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए सतत है, क्योंकि आपने एक्स इक्वल टू सी को एक वास्तविक संख्या लिया था। अब वो वास्तविक संख्या कुछ भी हो सकती है, ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई एक पर्टिकुलर हो, सारी वास्तविक संख्याओं में से कुछ भी हो सकती है। तो इसलिए हम लिख सकते हैं कि hence f x is continuous for every real number. ठीक है, ये आप लिखना इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में बता रहा हूँ, तो जिसको जिस लैंग्वेज में आता हो वो उसमें लिखे। अगला सेकंड क्वेश्चन है f x equal to one upon x minus five, इसको x not equal to five के लिए चेक करना है, यानी सारे रियल नंबर के लिए चेक करो लेकिन फाइव नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर फाइव लिख दोगे यहाँ तो ये वन अपॉन जीरो आ जाएगा और ये इन्फिनिटी होगा या नॉट डिफाइंड होगा, जिसको अभी तक डिफाइन नहीं किया है, अपरिभाषित कहते हैं हिंदी में।
अपरिभाषित मतलब जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है, जिसकी परिभाषा ही नहीं पता, तो हम उसको हम बता भी नहीं पाएंगे कि वो सतत है या नहीं है, ठीक है। पहले उस संख्या को तो होना चाहिए कि वो परिभाषित हो, तो इसलिए हम लोग x इक्वल टू फाइव पर नहीं करेंगे, बाकियों पे चेक करेंगे। तो हमने लिख लिया कि x इक्वल टू सी जो है वो एक वास्तविक संख्या है, मान लिया। सेम काम limit x tends to c f x लिया, एफ एक्स की जगह वैल्यू रख दी, फिर एक्स की जगह सी रख दिया तो one upon c minus five. ऐसे ही एफ सी निकाला तो डायरेक्ट यहाँ रख दिया हमने एक्स की जगह सी और ये आ गया one upon c minus five. दोनों आपस में इक्वल आए हुए हैं तो हम सीधे लिखेंगे limit x tends to c f x equal to f c. उसके बाद क्या होगा, हम लिख सकते हैं कि अतः एफ एक्स जो है वो प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए सतत है एक्स इक्वल टू फाइव को छोड़कर। इंग्लिश वाले क्या लिखेंगे, hence f x is continuous for every real number except x equals to five, except E x C E P T, ठीक है। एक्सेप्ट मत लिख लेना, एक्सेप्ट मतलब तो होता है उसको लेकर, उसके साथ, एक्सेप्ट मतलब उसको हटाकर, ठीक है। चलिए तो इतना आ गया समझ में, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये, ये भी आसान था। अगला आया अच्छा क्वेश्चन जो एग्जाम में आया हुआ है कई बार, ठीक है, छोटे मार्क्स में एक मार्क्स में आता है, उतना खास कुछ है नहीं। तो ये इसको आपने चेक करना है, इसको भी x equal to x not equal to minus five के लिए करना है। माइनस फाइव रखोगे तो देखो ये minus five plus five zero हो जाएगा, फिर से वन अपॉन जीरो इन्फिनाइट, इन्फाइनाइट या आप नॉट डिफाइंड कह सकते हैं, अपरिभाषित आएगा। तो इसलिए हमने सेम काम एक्स इक्वल टू सी लिया, एफ एक्स और ये सब रखा, और रखने के बाद तुरंत एक्स की जगह सी नहीं रखा। हमने एक काम किया कि ऊपर देखो एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर बन सकता है ये, तो हमने इसको एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर बनाया, a square minus b square का फॉर्मूला ओपन किया तो x plus five x minus five और नीचे भी ये है तो ये कट जाएंगे, एक्स माइनस फाइव बचेगा। फिर हमने यहाँ पर सी की वैल्यू रखी तो सी माइनस फाइव आया। ऐसे एफ सी निकाला तो एफ सी में सीधे सी रख दिया, फिर ऊपर वाला फॉर्मूला ओपन किया और ये कट गए तो सी माइनस फाइव, यानी ये दोनों आ गए आपस में इक्वल, ठीक है। और यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है, जब आपको लिमिट कभी दिखे तो डायरेक्ट लिमिट पुट नहीं करते हैं। कब पुट करते हैं डायरेक्ट? जब तक जब अंदर वाली चीज़ पूरी तरह से सॉल्व हो जाए। तो यहाँ अंदर वाली चीज़ हमने यहाँ तक सॉल्व की है कट होकर, फिर उसके बाद हमने लिमिट को पुट किया, ठीक है। तो दोनों इक्वल आ रहे हैं, दोनों को इक्वल लिख दिया और हम कह सकते हैं कि एफ एक्स जो है एक्स माइनस फाइव को छोड़कर सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत है। Hence f x is f x is continuous for every real number except x equals to minus five, ठीक है। उसके बाद आता है fourth question, most important question. क्यों है मोस्ट इंपोर्टेंट? क्योंकि यहाँ पर हमें mod of x minus five दिया है। आप जानते हो ये पॉजिटिव कब होगा? जब ये x greater than equal to five होगा। ध्यान रखना, वहाँ मॉड एक्स होता था तो मॉड एक्स यानी ये इसको अगर जीरो रखोगे तो एक्स जीरो के इक्वल ही होगा, लेकिन यहाँ mod of x minus five है तो एक्स माइनस फाइव को अगर जीरो के इक्वल रखोगे तो एक्स इक्वल टू फाइव आएगा। यानी फाइव एक ऐसा नंबर है जिसके इधर साइड जाओगे तो ये चीज़ पॉजिटिव आएगी, ठीक है, और जिससे माइनस की ओर यानी फोर थ्री टू की ओर जाओगे तो ये चीज़ नेगेटिव आएगी। तो इसलिए यहाँ पर फाइव जो है ये इसके बीच का पॉइंट है।
क्योंकि एक्स माइनस फाइव है। ऐसे इसकी जगह कुछ भी दे सकता है, x minus six, x minus nine, x plus six भी दे सकता है। तो उसको जीरो रख के एक्स की जो वैल्यू आएगी वो यहाँ रखोगे, x greater than equal to five पर ये पॉजिटिव होगा और एक्स लेस देन फाइव पर ये वाली चीज़ नेगेटिव के इक्वल होगी। समझ गए? और अब आपको पता है कि x greater than x less than और इक्वल टू दिया है फाइव के, तो आप फाइव के लिए चेक करोगे। तो हमने इक्वल एल एच एल जब निकाला तो एक्स लेस देन फाइव होता है एल एच एल, और आर एच एल पे एक्स ग्रेटर देन फाइव और एफ फाइव निकाला, तीनों इक्वल होनी चाहिए तभी ये चीज़ क्या होती है, कंटिन्यूस होगी। इसलिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि आप यहाँ पर x greater than equal to zero कर दोगे तो गलत हो जाएगा आपका क्वेश्चन। समझ गए? तो हमने सॉल्व किया इसे, limit x tends to five minus लिया एफ एक्स, यहाँ जीरो हुआ तो फाइव माइनस एच चले गया अंदर। अब आपको यहाँ वैल्यू रखनी है, तो आपको पता है लेस देन फाइव वाला है यानी नीचे वाला है, तो इस नीचे वाले में एक्स की जगह आप फाइव माइनस एच रखोगे तो ये माइनस लिया और एक्स की जगह फाइव माइनस एच रखा, माइनस फाइव, अंदर फाइव फाइव कट गए तो माइनस ए बाहर है एक माइनस एच अंदर है तो प्लस एच हो जाएगा, फिर जीरो रख दोगे जीरो आ जाएगा। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हम यहाँ पर कुछ भी ले लें, यहाँ कुछ भी अपने मन से ले लें, आंसर तो जीरो जीरो ही आ रहा है सब में, लेकिन एग्जामिनर आपका यही स्टेप चेक करता है जो आपने यहाँ पर किया होता है। अगर ये गलत कर दिया तो वो आंसर नहीं दिखा क्या आ रहा है, समझ रहे हो? हमेशा मैथ्स में ऐसा मत सोचिए कि आपने आंसर लिख दिया सही तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका क्वेश्चन सही हो गया। पहली चीज़ तो स्टेप मार्किंग होती है आजकल, अगर आपने दो स्टेप सही किए हैं तो उसके मार्क्स मिलते हैं और उसके साथ तीसरा स्टेप अगर गलत कर दिया है तो पूरे मार्क्स कट भी जाते हैं जो इसके नीचे के होते हैं। तो इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है हमेशा, ये नहीं कि आपको मान लीजिए कि आपके पास सारे क्वेश्चनों के आंसर आपको याद हैं, रटे हैं, आपको पेपर में क्वेश्चन नहीं आ रहा है, आप आंसर लिख दोगे तो मार्क्स मिलेंगे नहीं मिलेंगे। इसी तरह से यहीं पर भी, यहाँ पर भी वही चीज़ है कि आपका आंसर यहाँ जीरो आ रहा है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, मेथड में आपने कहीं गलती तो नहीं की है, इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो इसलिए ऐसा मत सोचना कि हम ऐसा कुछ भी लिख देंगे, जीरो तो निकाल ही देंगे तो मार्क्स मिल ही जाएंगे, ऐसा बिल्कुल मत सोचना, नहीं तो मार्क्स वहाँ पर आधे भी नहीं आएंगे। समझ गए? चलो फिर आगे करते हैं। अगला आर एच एल लिया तो आर एच एल मतलब एक्स ग्रेटर देन फाइव हुआ, तो ये वाली चीज़ है ग्रेटर देन, ऊपर वाला है ये रहा ग्रेटर देन फाइव, तो हम इस वाले में रखेंगे। फिर हमने x tends to five plus f x लिखा और एच टेंस टू जीरो हुआ तो यहाँ पर फाइव प्लस एच आ गया। फिर आपने f five plus h first वाले में रखा, यहाँ फाइव प्लस एच एक्स की जगह रखा, माइनस फाइव आगे पर है ही इसमें, ठीक है। उसके बाद फाइव फाइव कट गया, एच बचा तो आपने जीरो रख दिया तो जीरो आ गया। ऐसे एफ फाइव निकालोगे तो इक्वल टू भी ऊपर वाले में ही है, तो सीधे फाइव यहाँ रख दोगे, फाइव माइनस फाइव जीरो हो गया, तीनों इक्वल आ गए। तो L H L R H L और ये तीनों इक्वल, यानी f x x equal to five के लिए सतत है, यानी hence f x is continuous for x equals to five. ठीक है, अगला फोर्थ क्वेश्चन देखिए, सिद्ध कीजिए f x equal to x की पावर एन जो है वो एक्स इक्वल टू एन पर चेक करना है आपने, सतत है कि नहीं है, कंटिन्यूस है ये करके प्रूफ करना है, क्योंकि ऊपर प्रूफ दैट है, यानी दिखाना ही है। तो आपको पता है कि एक्स इक्वल टू एन की बात हो रही है तो हमारे पास L H L R H L करने के लिए इतना कुछ है नहीं, क्योंकि L H L R H L उसमें करते हैं जहाँ पर ग्रेटर देन के लिए अलग हो, लेस देन के लिए अलग हो और इक्वल टू के लिए अलग हो। यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है, तो हम लोग सीधे से क्या काम करेंगे, limit x tends to n f x निकालेंगे और एफ एन निकालेंगे और आंसर चेक करेंगे कि बराबर आ रहे हैं नहीं आ रहे। तो हमने ये चेक लिखा तो एफ एक्स की जगह वैल्यू रख दी एक्स की पावर एन, ठीक है। उसके बाद एक्स की जगह एन ले लिया तो एन की पावर एन आ गया। ऐसे ही डायरेक्ट एफ एन निकाला तो एन रखा एक्स की जगह तो एन की पावर एन, दोनों बराबर आए तो दोनों चीज़ें बराबर हो गई, इसलिए हम लिख सकते हैं कि एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू एन पर सतत है। Hence f x is continuous for x equal to n. समझ गए, आसान था। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फिर से आया, क्यों है इम्पोर्टेंट? यहाँ पर आपको x greater than equal to one दिया है और एक्स मतलब less than equal to one और x greater than equal to one, तो इसकी हेल्प से आप सिर्फ एक्स इक्वल टू वन निकाल सकते थे जो आपको आता। लेकिन आपसे पूछा है कि जीरो के लिए, वन के लिए और टू के लिए, तीनों के लिए चेक करो। तो वन के लिए करना तो आपको आता है L H L R H L और एफ वन, ठीक है। अब जीरो और फाइव टू के लिए कैसे करेंगे ये हम देखते हैं। तो एक्स इक्वल टू जीरो के लिए आप कैसे करोगे, आप डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला लगाओगे, एक ये चीज़ निकालोगे, एक ये चीज़, और दोनों बराबर दिखाकर आंसर लिख दोगे, क्योंकि उसके लिए आपको इसकी हेल्प की कोई खास ज़रूरत होने वाली नहीं है, एक जगह पर पड़ेगी कहाँ पर। यहाँ देखो, जब आपने एक्स इक्वल टू जीरो के लिए किया तो limit x tends to zero f x लिया। अब एक्स इक्वल टू जीरो कहाँ पर आएगा मुझे ज़रा बताना। एक्स इक्वल टू जीरो क्या x greater than one, one से बड़ा है? नहीं है। X less than one, less than one से बड़ा क्या है, छोटा ही है ना, वन से छोटा है, तो इस वाले में रखोगे वैल्यू एक्स वाले में, तो एक्स रख दिया हमने एफ एक्स की जगह, और फिर हमने एक्स इक्वल टू जीरो रखा यहाँ पर तो जीरो हो गया। ऐसे ही हमने एफ जीरो निकाला तो एफ जीरो भी आपको पता है कहाँ रखोगे आप, जीरो ऊपर वाले में आ रहा है तो ऊपर वाले में रखोगे, जीरो हो जाएगा। और आप देख रहे हो दोनों इक्वल हैं, इसका मतलब एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू जीरो पे सतत है, क्योंकि इसके लिए आपको यहाँ पर कोई हेल्प वाली चीज़ ज़्यादा खास है नहीं, ठीक है। तो ऐसे किया, दो ही चीज़ें ली। लेकिन जब एक्स इक्वल टू वन लोगे तो आप greater than less than one, greater than one और एफ वन तीनों ही निकालने पड़ेंगे, क्योंकि आपको ऊपर पर तीनों के लिए वैल्यू अलग अलग दी गई है। तो आपने जब x tends to one minus f x निकाला तो h tends to zero f one minus h हो गया। अब आप इसको कहाँ रखोगे, लेस देन वन है, लेस देन वन आप अगर देख पा रहे होगे तो ऊपर वाले में लेस देन वन है, तो एक्स की जगह रखोगे वन माइनस एच, तो ये वन माइनस एच ही आ गया, एच की जगह zero, one minus zero one ही आ गया। ऐसे ग्रेटर देन वन के लिए करोगे तो h x tends to one plus f x, limit h tends to zero रखोगे तो एफ वन प्लस एच होगा। अब इसमें कहाँ पर रखोगे, ग्रेटर देन वन कहाँ दिख रहा है आपको, नीचे वाले में, यानी यहाँ फाइव है वैल्यू, तो फाइव पे रख दोगे, सीधे फाइव ही रखना पड़ेगा क्योंकि कहीं पर एक्स तो है नहीं। फिर आप एच की जगह जीरो रखो, एच कहीं नहीं है तो फाइव ही रहेगा। ऐसे ही आप एफ वन निकालोगे तो आप जानते हो एफ वन भी आपका ऊपर वाले में आ रहा है equal to one, x less than equal to one है ना, तो एक्स इसकी जगह रखोगे, एक्स की जगह आपने सीधे वन रखा है तो वन रख लिया। तो आप ज़रा देखो तो इसको फ़िलहाल निकालने की ज़रूरत थी नहीं, क्योंकि जब एल एच एल और आर एच एल इक्वल नहीं है तो सीधे सॉल्व ही नहीं होगा। तो हम लिखेंगे L H L not equal to R H L, यानी एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू वन पर सतत नहीं है। तो आप क्या लिखोगे ना इंग्लिश मीडियम, ध्यान देना, hence f x is discontinuous. सतत नहीं है को नॉट कंटिन्यूस भी लिख सकते हो, लेकिन एक जो इसके लिए पर्टिकुलर वर्ड होता है वो होता है कि डिसकंटिन्यूअस। तो आप लिखोगे f x is discontinuous for x equal to one, ये है डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्स इक्वल टू टू के लिए निकालेंगे। तो आपको पता है टू के लिए कोई ऐसा ऊपर greater than less than two वाला दिया है नहीं, तो आप सीधे आपको यही काम करना है कि एक बार आप ये निकाल लो, ये निकाल लो और देखो कि सही है या नहीं है। तो आपने limit x tends to two f x लिया। अब एक्स इक्वल टू टू कौन से वाले में आ रहा है जरा देखो, ग्रेटर देन वन, वन से बड़ा यहीं तो टू आएगा, यानी फाइव रखोगे आप एफ एक्स की जगह। तो आपने यहाँ सीधे एफ एक्स की जगह क्या रख दिया, फाइव रख दिया। फिर एक्स की जगह टू रखो तो कहीं एक्स है नहीं, सीधे फाइव ही रहा। एफ टू निकालना है, आपको पता है टू नीचे वाले में ही आएगा, तो सीधे उसकी वैल्यू फाइव हो जाएगी। दोनों इक्वल आ रहे हैं, यानी आप कहोगे ये दोनों इक्वल हैं, तो f x equals to f x जो है वो एक्स इक्वल टू टू पर सतत है, यानी hence f x is continuous at x equal to two, ठीक है। अब ध्यान देना कि ये सर इतनी तेज़ क्यों करा रहे हो करके मत सोचना, क्योंकि आपको पता है कि ये क्वेश्चन सारे के सारे एग्जाम्पल में सब समझा चुका हूँ। अब यहाँ पर खाली बस करने हैं करके करा रहा हूँ ताकि कुछ गलती ना करो खुद, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बता रहा हूँ, तो सारे जितने भी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, अगर उन सभी के ऊपर आप इंपॉर्टेंट या स्टार कुछ लगा रहे होगे, और जितने प्रीवियस ईयर के पेपर में आपको प्रोवाइड करता हूँ, अगर वो भी ऊपर लिखते रहोगे तो पेपर में जब भी जाओगे तो आपको जो अगर यही क्वेश्चन अगर पढ़ के चले जाओ ना स्टार वाले और जो पेपर में आए हुए हैं, तो आपके फुल मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ये चीज़ फालतू में मत सोचना कि ये तो हम खाली कर रहे हैं। अगला सातवां क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, लिखा नहीं है लेकिन स्टार लगा लेना फिलहाल। ये आपको दिया गया है इस तरह से और आपसे कह रहा है कंटिन्यूटी चेक करो, यानी सतत है या नहीं है बताओ। अब आप देखो कि आपको इसमें दिख रहा है कि x less than equal to minus three और x greater than minus three, ये दो चीज़ें तो आप देख ही पा रहे होंगे। ग्रेटर ये less than equal to minus three और यहाँ पर x greater than minus three है, इतने से को देखो तो तीनों चीज़ें इससे मिल रही हैं, तो हम लोग इनको देखकर कह सकते हैं कि x equal to minus three के लिए हम चेक कर सकते हैं। फिर आती है बात इसकी एक्स लेस देन थ्री और नीचे है x greater than equal to three, यानी इसके लिए भी तीनों चीज़ें दी गई हैं, तो हम एक्स इक्वल टू थ्री के लिए भी चेक कर सकते हैं। यानी इस क्वेश्चन में हमें एक्स इक्वल टू थ्री और माइनस थ्री दोनों के लिए चेक करना पड़ेगा। साथ में मैंने एक काम किया कि ये मॉड एक्स है तो इसको ज़रा बदल लेते हैं। यहाँ देखो लेस देन माइनस थ्री है, आप जानते हो लेस देन पे क्या होती है ये वैल्यू मॉड वाली माइनस में होती है, ग्रेटर देन में ये वैल्यू प्लस में होती है, तो ये वैल्यू माइनस में हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर लेस देन के लिए बताया गया है, ठीक है। तो ये माइनस में हमने लिख दिया। अब फंक्शन अच्छा बन गया है क्योंकि मॉड वाली चीज़ हट चुकी है। अगर यहाँ ग्रेटर देन होता तो यहाँ आपको प्लस एक्स लिखना पड़ता, समझ रहे हो। तो ये तो मॉड वाला आपको बताया गया है, पहले से पढ़ाया गया है मॉड एक्स के बारे में, ठीक है। अब यहाँ ज़रूरत सिर्फ एक ही की है, दोनों की नहीं है, इसलिए हमने एक ही लिखा है।
आगे बढ़ेंगे तो हम तीनों चीज़ें निकालते हैं। अब आप देख पा रहे होगे अच्छे से, हमने एल एच एल निकाला है, पहले x equal to minus three के लिए निकाला, तो L H L, R H L और f minus three. L H L निकाला तो x less than minus three के लिए होगा, तो limit x tends to three minus f x, limit h tends to zero, तो माइनस थ्री माइनस एच हो जाएगा। अब ये कहाँ रखोगे आप, लेस देन माइनस थ्री वाला फर्स्ट वाले में, लेस देन माइनस थ्री, तो एक्स की जगह आप क्या रखोगे, माइनस थ्री माइनस एच, तो ये माइनस बाहर रहा और एक अंदर माइनस थ्री माइनस एच आया, एक्स की जगह प्लस थ्री यहाँ है ही। फिर इसको सॉल्व किया आपने तो थ्री प्लस एच हो गया, माइनस अंदर गया, प्लस थ्री है ही, three three six plus h हुआ, एच की जगह जीरो रख दिया है तो सिक्स आया। आर एच एल निकालोगे तो x greater than minus three है। अब आप देख रहे होगे कि x greater than minus three ये है, जरा इसको देखना, एक्स की ओर को ये साइन बना हुआ है, एक ही बात है इसका, एक्स की ओर को ओपन है, x greater than minus three हुआ ये। ऐसा मत सोचना कि चल यहाँ पे अलग सा लिखा है, यहाँ सेम दिखेगा एक जैसा नहीं, लेकिन है एक ही चीज़, ठीक है, ये वाला हिस्सा है एक जैसा। तो अब आपने यहाँ limit h tends to zero रखा तो माइनस थ्री प्लस एच हो गया, इसमें आपने एक्स की जगह माइनस थ्री प्लस एच रख दिया, तो फिर ये माइनस टू अंदर गया तो six minus two h, h की जगह जीरो रख दिया तो फिर से सिक्स। फिर एफ माइनस थ्री निकाला तो आप जानते हो कि इक्वल टू माइनस थ्री यहाँ पर है, तो यहाँ पर आप एक्स की जगह माइनस थ्री रख दो, एक माइनस बाहर है, एक एक्स की जगह माइनस थ्री आया तो ये प्लस थ्री हो गया और प्लस थ्री उसके आगे भी है तो ये भी आपका सिक्स आ जाएगा। यानी तीनों के तीनों इक्वल आ गए, सिक्स सिक्स सिक्स। तो हम लिख सकते हैं L H L, R H L और एफ माइनस थ्री तीनों इक्वल हैं, तो f x is continuous at x equal to minus three, यानी f x x equal to minus three के लिए सतत है। ऐसे आपने एक्स इक्वल टू थ्री के लिए करना शुरू किया तो आपने एल एच एल किया तो एक्स लेस देन थ्री के लिए करोगे, आप थ्री के लिए कर रहे हैं तो थ्री माइनस और यहाँ थ्री माइनस एच आया तो लेस देन थ्री कहाँ पर दिख रहा है आप ज़रा देखना, ये दिख रहा है मुझे एक्स लेस देन थ्री, तो माइनस टू एक्स वाले में आपको रखना है वैल्यू, तो माइनस टू और एक्स की जगह तो माइनस ये वाली चीज़ रख दी, अंदर मल्टीप्लाई किया तो minus six plus two h हुआ, एच की जगह जीरो रख दिया तो माइनस सिक्स ही बचा। ऐसे आर एच एल के लिए किया तो एक्स ग्रेटर देन थ्री, तो limit x tends to three plus f x हुआ और यहाँ पर आपने एच टेंस टू जीरो में बदला तो थ्री प्लस एच हो गया। अब ग्रेटर देन थ्री पर आपको कहाँ रखना है, ये रहा greater than three, six x plus two पर रखना है। तो हमने क्या किया, सिक्स एक्स की जगह ये रख दिया, प्लस टू ये है, अंदर मल्टीप्लाई किया eighteen plus six h plus two, h की जगह जीरो रख दिया तो एटीन प्लस टू यानी ट्वेंटी। तीसरी चीज़ निकालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये दोनों ही इक्वल नहीं आ रहे हैं, देख रहे होगे दोनों आपस में इक्वल नहीं है, तो L H L not equal to R H L, यानी एफ एक्स जो है वो एक्स इक्वल टू थ्री पर असतत है, यानी डिसकंटिन्यूस है, hence f x is discontinuous at x equals to three. समझ गए, आसान था लेकिन अच्छा प्रश्न था। आठवें क्वेश्चन की ओर आते हैं। देखो करने कितने हैं, पहले एक बार देख लो। आठवां कर रहे हैं, नौवां कर रहे हैं और फिर चौदहवां अभी अधूरा है तो इसको मैं पूरा करके फिर कल कराऊंगा। आठवां, नौवां, नौवां तक कराते हैं, ठीक है। आठवां भी देख लो, नौवां भी देख लो।
आठवें क्वेश्चन में देखो आपको क्या दिया है, वही मॉड एक्स वाली चीज़ दी गई है, इसको चेक करना है कंटिन्यूटी है या नहीं है, सतत है या असतत है। तो x इक्वल टू ज़ीरो है, यहाँ पर मॉड एक्स है, मॉड एक्स के दो होते हैं, माइनस में भी होता है माइनस एक्स और ये होता है लेस देन ज़ीरो के लिए, और प्लस में भी होता है, ये होता है ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए। तो मॉड एक्स की जगह पर हमने एक बार माइनस एक्स रखा जब एक्स लेस देन ज़ीरो लिखा, और एक्स मॉड एक्स की जगह प्लस एक्स रखा जब ग्रेटर देन ज़ीरो लिखा, और तीसरा वाला अपनी जगह बना हुआ है। तो ये रखते ही देखो एक्स एक्स कट जा रहे थे तो माइनस वन आ रहा था, ये ये कट जा रहे थे तो वन आ रहा था। यानी जब एक्स लेस देन ज़ीरो होगा तो वैल्यू माइनस वन होगी, एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो वैल्यू वन होगी, और एक्स ज़ीरो होगा तो वैल्यू ज़ीरो होगी। बन गया। अच्छा, फ़ंक्शन को पहले सॉल्व करना है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, मॉड वाले में ही होगा ये सब और कहीं नहीं होगा। तो हमने एल एच एल निकाला एक्स लेस देन ज़ीरो के लिए, limit x tends to zero f x, क्योंकि आप जानते हो तीनों जीरो के लिए दिए हैं तो हम जीरो के लिए ही चेक करेंगे। तो यहाँ जैसे limit h tends to zero f zero minus h हुआ, एफ माइनस एच रखने की बारी आई तो एक्स लेस देन ज़ीरो ये था, तो यानी इस पर एक्स की वैल्यू क्या है, एफ एक्स की वैल्यू माइनस वन है, तो हमने एफ माइनस एच की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी और जीरो रखने पर भी माइनस वन ही रहेगा। अगला एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो किया तो इसके लिए limit x tends to zero f x किया तो ये एच टेंस टू ज़ीरो हो गया, जीरो प्लस एच हो गया, एफ एच हो गया। रखते वक्त एक्स ग्रेटर देन ज़ीरो है तो आप जानते हो वन पे रखोगे वैल्यू तो इसकी वैल्यू वन होगी और ये जीरो रख के वो वन ही रहना है। एफ जीरो निकालोगे तो एफ जीरो सीधे ऊपर जीरो दिया गया है, ये तीसरा वाला फिलहाल इसको करने की ज़रूरत थी नहीं हमें, ठीक है। थर्ड वाले को करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि हमने दो देखे जब, तो ये दोनों एक माइनस वन एक प्लस वन आ रहा है, तो ये दो ही इक्वल नहीं है, तो एक्स इक्वल टू जीरो पर फलन क्या होगा, असतत होगा, यानी f x is discontinuous at x equal to zero. आसान है, कोई टफ नहीं है, बस थोड़ी थोड़ी चीज़ें मॉड वाली हैं तो इसलिए वो करा रहा हूँ मैं। अगला क्वेश्चन देखो, इसमें भी सेम मॉड एक्स दिया गया है, यहाँ ये लेस देन जीरो पे दिया है, ग्रेटर देन और इक्वल टू पे नीचे चीज़ दी गई है। तो लेस देन जीरो पर आप जानते हो कि मॉड एक्स की वैल्यू माइनस एक्स होती है, तो इसकी जगह हमने माइनस एक्स रखा, ये कटा तो माइनस वन बन गया। लेस देन पर ग्रेटर देन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि नीचे दिया गया है ग्रेटर देन की वैल्यू माइनस वन है, तो हमने सिर्फ यहाँ एक ही काम किया क्योंकि यहाँ दूसरा काम नीचे दिया गया था। ऊपर वाले क्वेश्चन में नीचे नहीं दिया था, नीचे खाली इक्वल टू जीरो दिया था, इसलिए हमने ग्रेटर देन जीरो भी निकाला और लेस देन जीरो भी निकाला। समझ गए। अब हम किसके लिए काम करेंगे, क्योंकि हमको पता है कि ग्रेटर देन लेस देन और इक्वल टू पे तीनों पे जीरो है, तो हम जीरो के लिए करेंगे। तो हमने एल एच एल निकाला तो x less than zero, limit x tends to zero f minus f x, तो जीरो माइनस एच हुआ, एफ माइनस एच, और आप जानते हो लेस देन के लिए कर रहे हो तो माइनस वन वैल्यू आएगी। फिर आपने R H L x greater than zero के लिए किया, limit x tends to zero plus f x, तो ये जीरो प्लस एच हुआ, एफ एच हुआ, और ग्रेटर देन के लिए कर रहे हो तो इसकी वैल्यू भी माइनस वन। एफ जीरो निकालोगे तो नीचे वाले पर आपको इक्वल टू जीरो दिख रहा है, तो इसकी वैल्यू भी माइनस वन, यानी तीनों ही वैल्यू इक्वल आ रही है, minus one minus one minus one. तो हम लिख सकते हैं कि L H L R H L और एफ जीरो तीनों इक्वल हैं, तो यानी तीनों एक्स इक्वल टू जीरो पर सतत हैं, यानी f x is continuous at x equal to zero. तो ध्यान दो कि हमने नौ तक के क्वेश्चन कर लिए हैं, उसके बाद ये चौदहवां क्वेश्चन कल करेंगे, अभी अधूरा है। तो बाकी मैंने आपको घर से दिए थे कहाँ तक के क्वेश्चन, ये दसवां मैंने घर से, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, इतने क्वेश्चन घर से करने को दिए थे तो कर चुके होगे। अब देखो चौदहवां, पंद्रहवां और सोलहवां तीनों एक जैसे हैं, तो मैं चौदहवां प्रश्न आपको कराऊंगा और पंद्रह और सोलह तो आप खुद ही कर लोगे क्योंकि तीनों एक जैसे ही हैं, ठीक है। उसके बाद देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो यहाँ सत्रहवां क्वेश्चन और इसके बाद आने वाला अठारहवां क्वेश्चन है, जिसकी मैंने फ़ोटो नहीं रखी है अभी फ़िलहाल। तो यहाँ तक का काम हम कंप्लीट कर लेना। लगभग आप देखो तो तेरह क्वेश्चन हो चुके हैं और लास्ट में इकतीस से चौंतीस तक भी हो गए हैं, यानी तीस तक के क्वेश्चन बचे हैं चौदह से लेकर कर। तो मेरे ख्याल से देखते हैं कल के वीडियो में या परसों तक, दो दिन में तो ख़त्म हो ही जाएगा। तो दोनों दिनों में इसे मैं कंप्लीट करा दूंगा और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे 5.2, जहाँ से एक्सरसाइज तेज़ी से होंगी, क्योंकि वहाँ आसान क्वेश्चन है, बस एक बार समझना है, कुछ फॉर्मूले याद करने हैं और सारी चीज़ें इतनी ईजीली होंगी कि आपको लगेगा कि ये तो अब बहुत आसान वाली चीज़ें आ गई हैं। लेकिन वहाँ प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, क्योंकि वहीं से हमारी असली कैलकुलस शुरू होती है। इसके बारे में मैंने कहा था कि एक्सरसाइज फाइव, सिक्स, सेवन, एट, nine तक के चैप्टर इस पर ही बेस्ड हैं, यानी यहाँ से अब जो अगले चैप्टर से पढ़ोगे वो नौ से लेकर नौ तक के चैप्टर सब यही हैं, टोटल तेरह ही चैप्टर हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।